दोस्तों बात करें तो आज के समय में BSNL जैसी कंपनी बहुत तेजी से राइज कर रही है। मतलब एक सिंपल सी बात बताऊं, सिर्फ दो लाख सब्सक्राइबर उसने गेन कर लिए जुलाई के महीने में, यानी कि वही जुलाई का महीना जब airtel, jio, वोडाफोन आइडिया इन तीनों ने ही अपने प्राइस हाइक कर दिए। और इसका जो पॉजिटिव इंपैक्ट वो था BSNL के ऊपर, क्योंकि BSNL देखा तो मार्केट में आज भी सबसे ज्यादा अफोर्डेबल है और जब लोग उसके ऊपर जा रहे हैं तो BSNL के पास लग रहा है कि एक और मौका आ गया कि यहाँ पे वो लोग काफी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन सवाल आता है क्या इतना अच्छा अगर BSNL परफॉर्म कर रहेगी तो यहाँ पे क्या नेटवर्क की क्वालिटी को इंप्रूव करेगी और बाकी टेक्नोलॉजीज का क्या, जैसे 4G का क्या, 5G का क्या, क्योंकि आज भी जो BSNL का मोस्टली जो नेटवर्क है वो 3G है। और आपको पता आज के समय में इंडिया में हम लोग 4G और 5G की बात करते हैं, हर कोई 5G स्मार्टफोन को यूज करता है, 5G का पेनिट्रेशन है। तो इस केस के अंदर BSNL क्या है इस वीडियो के अंदर पता लगाते हैं। पसंद आए इन्फॉर्मेशन अच्छा लगे सब्सक्राइब करना चैनल को ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। सबसे पहले बात करने वाला हूं आप लोगों से BSNL की 4G की कहानी क्या चल रही है। देखो BSNL ने यह डिसाइड किया था कि वो अपनी खुद की indigenous 4G core technology को यूज करेंगे जो सी डॉट और टीसीएस का यूज करके बनाई जाएगी, यानी कि जो टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज है वो इसके लिए टेक्नोलॉजी डेवलप करेगी जो 4G के अंदर ये लोग यूज करेंगे, जो 4G के लिए कोर होगा, जो कि काफी अच्छी चीज थी। लेकिन जो रोल आउट हमने देखा था 4G का वो बहुत ही ज्यादा स्लो था, क्योंकि 4G technology का अच्छे तरीके से इंप्लीमेंटेशन अभी भी ये लोग नहीं कर पाए और अभी भी अपने सभी टावर को 4G रेडी नहीं कर पाया। और पिछले कुछ सालों से लग रहा था 4G इसका अब आएगा, अब आएगा, अच्छे तरीके से अब आएगा। तो अभी देखा जाए तो कुछ सिलेक्टेड लोकेशन पे इसका 4G ऑलरेडी अवेलेबल है, लेकिन प्लान किया गया है कि मार्च 2025 तक एक लाख टावर्स ऐसे होंगे BSNL के जहां पे इनको 4G इनेबल कर दिया जाएगा। यानी कि टारगेट रखा गया 2025 का, हम लोग पूरे टावर्स को यहाँ पे 4G कर देंगे। तो खैर 4G की मैंने यहाँ पे बात कर ली, लेकिन अब बात करते हैं 5G की। क्या 5G यहाँ पे पॉसिबल है? बिल्कुल, क्योंकि BSNL इस बार एक अलग रास्ता यहाँ पे अपना रही है। सबसे पहली चीज BSNL ने ये करी है कि यहाँ पे जो कोर टेक्नोलॉजी 4G की यूज करेंगे उसी का ही यूज ये लोग यहाँ पे 5G के अंदर कर लेंगे, जिस कारण से इनको 4G इंफ्रास्ट्रक्चर पे अपग्रेड करने में जो मेहनत जितना टाइम लग रहा है ना, उतना ज्यादा टाइम अभी इन्हें 5G के अंदर नहीं लगेगा। ये लोग अपने 4G इंफ्रास्ट्रक्चर को ही अपग्रेड करके यहाँ पे इसको 5G में यूज कर लेंगे, जो बहुत ही एफिशिएंट यूज है। इसके साथ ही 700 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम पे ये लोग ऑलरेडी टेस्टिंग करना शुरू कर चुके हैं, जो बहुत सरप्राइजिंग चीज है, क्योंकि आज के समय में BSNL अपने 5G के ट्रायल्स कर रहा है। हालांकि airtel, jio ये चीज सालों पहले कर चुके हैं, लेकिन BSNL अब करना शुरू कर दिया है। कुछ लोकेशंस बनाता हूं, दिल्ली के अंदर कनॉट प्लेस में इसकी टेस्टिंग हो रही है, आईआईटी दिल्ली के पास हो रही है, बेंगलुरु को कुछ एरिया से, चेन्नई है, पैन इंडिया में अलग-अलग जगहों पे ये लोग 5G को यहाँ पे टेस्ट कर रहे हैं, जो कि एक अच्छी चीज है जिसको लेके आने वाले समय में एक बेटर नेटवर्क हम यहाँ पे उपलब्ध करा सकते हैं लोग। अगली चीज होगी यहाँ पे 5G के अंदर वीडियो कॉल को भी यहाँ पे टेस्टिंग में लेकर आए हैं, वो एक अच्छा काम किया गया है। इसके साथ ही आप लोगों ने BSNL के 5G सिम कार्ड्स को तो देखा होगा, जहां पे लिखा रहता है BSNL 5G ready. अब सरप्राइजिंग चीज ये कि BSNL का पूरे इंडिया में 4G नहीं आता और 5G बहुत दूर है, तो ये 5G ready SIM card क्या? देखो कुछ नहीं, ये सिर्फ एक मार्केटिंग का तरीका है। जब इंडिया में 5G आया नहीं था तब airtel ने भी अपनी 5G रेडी सिम कार्ड्स को इंट्रोड्यूस किया था। वोडाफोन आइडिया भी अपने सिम कार्ड के ऊपर 5G रेडी लिखता है। लेकिन आपको एक बात बता देना चाहता हूं, मोबाइल फोन के सिम कार्ड से 4G 5G का फर्क नहीं पड़ता। मार्केट में 95% सिम कार्ड जो अवेलेबल है वो 4G के अंदर भी कंपेटेबल होंगे, वो 5G के अंदर भी चल जाएंगे। सिम कार्ड का ऐसा कोई लेना देना ही नहीं होता। सिर्फ 5% पुराने ऐसे सिम कार्ड्स होंगे जहां पे इनको अपग्रेड की जरूरत पड़ेगी, वरना 95% केसेस में जरूरत पड़ती नहीं है। यार ये बात मैंने पहले jio airtel के लिए भी बोली थी, BSNL के लिए भी यही बात बोलूंगा। ये सिर्फ एक मार्केटिंग का एक तरीका है। अगली चीज आती है कि BSNL का 5G ऑलरेडी यहाँ पे टेस्टिंग में इसकी रिपोर्ट्स पता चली है, 5G की अच्छी स्पीड्स भी लोगों ने प्रॉमिस करी और VONR जिसे हम वॉइस ओवर न्यू रेडियो या फिर VO5G भी कहते हैं, उसको भी यहाँ पे टेस्ट किया जा रहा है, जो कि काफी अच्छी चीज है। लेकिन अभी भी प्रॉब्लम यह है कि ये टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा आगे की है और इंप्लीमेंटेशन जो है ना वो बहुत धीरे धीरे हो रहा है। यहाँ पे गवर्नमेंट को थोड़ा इन्वॉल्व होकर इसको थोड़ा फास्ट करना चाहिए। अगर थोड़ा सा फास्ट कर दे लोग तो बहुत अच्छा यहाँ पे खेल सकते हैं, क्योंकि BSNL के साथ एक अच्छी चीज है कि सबसे सस्ता है। अच्छी बात है क्योंकि अफोर्डेबिलिटी तो सबको पसंद है। और प्रॉब्लम ये कि हर जगह नेटवर्क इनकंसिस्टेंट है भाई, सबसे सस्ता है तो नेटवर्क की क्वालिटी भी उतनी खास नहीं है। और BSNL के पास एक मौका है यहाँ पे, यहाँ पे मार्केट में अपने आप को साबित करने का। अगर बैक एंड में अभी भी जो 4G नेटवर्क अगर उसे भी स्ट्रॉन्ग कर ले तो भी लोगों का भरोसा जीत सकते हैं और मार्केट यहाँ पे गेन कर सकते हैं। क्योंकि देखा तो BSNL की ग्रोथ जुलाई के महीने में जो हुई है ना वो काफी कमाल की है। मेरे हिसाब से ऐसा नहीं हो कि शॉर्ट टर्म की ग्रोथ हो, इसे लॉन्ग टर्म तक सस्टेन कर दे, वो बहुत सही चीज है। इसके साथ ही airtel जैसी कंपनी ने भी बोला है कि उनके लिए भी हेल्दी ग्रोथ मिली है उन्हें, और airtel भी यहाँ पे अच्छा कर रही है। हालांकि airtel के साथ बात यह है कि airtel का एवरेज रेवेन्यू पर यूजर, हर यूजर से जो जितना कमाते हैं ना वो airtel सबसे ज्यादा है। airtel को बहुत अच्छा बेनिफिट यहाँ मिल रहा है। jio के बारे में बात करें तो jio बहुत सही कर रहा है आज के समय में, और आने वाले समय में jio का जो पूरा फोकस रहेगा वो 5G स्मार्टफोन से ज्यादा 4G enabled feature phone पर है। वो चाहता है कि 4G वाले फीचर फोन्स को यहाँ पे यूज किया जाए, वहां पे ज्यादा फोकस कर रहा है। और प्रीमियम कैटेगरी में 5G के लिए वो पार्टनरशिप कर रहा है दूसरे स्मार्टफोन मेकर के साथ, जहां पे कोई ऑफर वगैरह लगाया जाएगा। कुछ फोन्स में अगर कीमत कम करनी है तो jio अपना कुछ ऑफर यहाँ पे दे देगा, पीछे से कंपनी अपना प्लान लेकर आ जाएगी, जिस कारण से कीमत सही हो जाए। और jio का ऐसा कोई प्लान नहीं है यहाँ पे 5G स्मार्टफोन लाने का। लेकिन यहाँ पर बात करी जाए तो कहानी बहुत इंटरेस्टिंग चल रही है इंडिया के टेलीकॉम स्पेस में। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह भी पता चलती है कि वोडाफोन आइडिया की तरफ से भी हम 5G रिलेटेड कोई चीज यहाँ पे सुन सकते हैं। बेसिकली 5G रिलेटेड कुछ चीज अगर हमें देखने को मिले, 5G का रोल आउट वगैरह कुछ चीजें हो, तो ये भी काफी अच्छी चीज होगी। देखने वाली बात है क्या चलता है। फिलहाल BSNL की एक कहानी थी, वोडाफोन आइडिया को देखते हैं वो क्या कर सकता है। अगर वोडाफोन आइडिया यहाँ पे अच्छा करे, BSNL अच्छा करे, तो यार मार्केट में गर्मी आ सकती है। लेकिन देख के अच्छा लगता है कि BSNL वाले अभी भी काम कर रहे हैं और अभी भी यहाँ पे लगे हुए हैं। यहाँ पे बाय द वे आप लोगों ने क्या यहाँ पे अभी तक BSNL का नेटवर्क यूज किया या फिर अभी भी jio, airtel, वोडाफोन इंडिया में से कोई सिम यूज कर रहे हो? तो जो भी आपका आंसर है नीचे जरूर कमेंट बताना ना भूलना। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.